NTPC me पूछे गए अब तक के महत्वपूर्ण प्रश्न। पहला प्रश्न है, बार्क यानी बी ए आर सी का मुख्यालय कहाँ है? इसका आंसर हो जाएगा ट्राम्ब, मुंबई, महाराष्ट्र। गठन कब हुआ था? तीन जनवरी उन्नीस सौ चौवन को। निदेशक कौन है इसके? तो अजीत कुमार मोहंती जी इसके निदेशक हैं। बी ए एफ टी ए का चेयरमैन कौन है? तो बी ए एफ टी ए का चेयरमैन है Krishnendu Majumdar, British Academy of Film and Television Arts. इसका फुल फॉर्म होता है जो बी ए एफ टी ए है। प्रश्न नंबर थर्ड है, बिस्मटेक यानी कि B I M S T E C का सदस्य कौन कौन है? तो बिस्मटेक का सदस्य यहाँ पे है भारत, भूटान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड। तो आपको ध्यान में रखना है यहाँ पे पाकिस्तान नहीं है। तो इसका जो स्थापना दिवस हुआ था कब हुआ था? इसको छः जून उन्नीस सौ सत्तानवे को इसकी स्थापना हुई थी। इसके महासचिव कौन है? इसके महासचिव है सचिव है शाहिदुल इस्लाम। पानीपत का दूसरे युद्ध कब हुआ? पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन में। सम्राट हेम हेमू चंद्र विक्रमादित्य यानी कि हेमू तथा अकबर के बीच ये युद्ध हुआ था। पहली लड़ाई बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुई थी। कब हुई थी? 1526 में। इसी युद्ध में पहली बार बारूद, अग्नेयास्त्रों और मैदानी तोपखाने लड़ाई में शामिल किए गए थे। प्रश्न नंबर अगला है, मोपला विद्रोह कब हुआ था? मोपला विद्रोह 1920 में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? केरल में हुआ था। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसे मिला? तो अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट बी विल्सन को मिला। प्रश्न नंबर अगला है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारक सुधार किसके शासनकाल में हुआ था? तो चेम्सफोर्ड के शासनकाल में ये कब हुआ था? 1919 में। भारी जल का सूत्र क्या होता है? तो भारी जल का सूत्र होता है ड्यूटेरियम ऑक्साइड यानी कि डी टू ओ यानी कि एच टू ओ हम पढ़ते हैं, जल का सूत्र होता है, लेकिन भारी जल का पूछता है तो यहाँ पे एच के स्थान पे आपका डी हो जाता है, इसको बोलते हैं ड्यूटेरियम ऑक्साइड। प्रश्न नंबर अगला है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? तेरह अप्रैल 1919 को। इसे अमृतसर अमृतसर हत्याकांड भी कहा जाता है, यानी कि आपको ध्यान रखना है जनरल डायर ने करवाया था, ये भी ध्यान रखेंगे। प्रश्न नंबर अगला है, फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे मिला? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है गली बॉय को। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक की बात करते हैं तो जोया अख्तर गली बॉय से थी। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता रणवीर सिंह, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री आलिया भट्ट। प्रश्न नंबर अगला है, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? तो बंगाल का विभाजन हुआ था 1905 में।
और इस समय यहाँ के जो जनरल थे, गवर्नर जनरल, तो लॉर्ड आपको देखना है लॉर्ड कर्जन, कर्जन वहाँ के इस समय गवर्नर जनरल थे। भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना हुआ था इसी समय आपका उन्नीस सौ लॉर्ड कर्जन के समय में ही भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना हुई थी। ये जो कर्जन साहब थे इनका जो शासनकाल रहा था अठारह सौ निन्यानवे से लेकर के उन्नीस सौ पाँच तक। उसके बाद लॉर्ड हार्डिंग साहब आए थे। प्लासी का युद्ध किसके बीच हुआ था? तो प्लासी का युद्ध जो हुआ था सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच हुआ था सन सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में, रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला के बीच, अंग्रेज और या भारतीय। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ पे है? तो संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। महासचिव यहाँ के हैं अचीम स्टेनर और स्थापना हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ में। शिमला समझौता कब हुआ? शिमला समझौता तीन जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। तीन जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को शिमला समझौता हुआ था, भारत और पाकिस्तान के बीच ये समझौता हुआ था। एन आई यू का फुल फॉर्म क्या है? तो एन आई यू का फुल फॉर्म होता है नेटवर्क इंटरफेस यूनिट। क्या होता है? Network interface unit. Nokia का सीईओ कौन है? तो नोकिया का सीईओ है पेक्का लुंडमार्क। पेक्का लुंडमार्क इसमें नोकिया के सीईओ हैं। विटामिन डी की कमी से कौन सी रोग हो जाती है? तो विटामिन डी की कमी से दो रोग होता है, एक तो आपको ऑस्टियोमलेशिया होता है, एक रिकेट्स होता है। पूछा किसमें गया है इसको ऑप्शन के हिसाब से आप बता सकते हैं, यानी कि ऑस्टियोमलेशिया और रिकेट्स दोनों रोग होते हैं। रिकेट्स आपका बच्चों में हो जाता है, ऑस्टियोमलेशिया आपका किसमें होता है? बड़े लोगों के जो वयस्क होते हैं उनके अंतर्गत होता है। अगला प्रश्न है एफ आई सी सी आई का फुल फॉर्म क्या है? एफ आई सी सी आई का फुल फॉर्म होता है federation of India chamber of commerce and industry. स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्ताईस में। प्रश्न नंबर नेक्स्ट है, गोल गुंबज कहाँ है? तो गोल गुंबज बीजापुर कर्नाटक में स्थित है। जापान की मुद्रा क्या है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जापान की मुद्रा से। तो जापान की मुद्रा येन होती है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है जापान की मुद्रा क्या है, येन है। इस प्रेजेंट टाइम में अगर बात करते हैं जापान की राजधानी टोक्यो है, क्राउन प्रिंस वहाँ के हैं आकिशिनो, और प्रधानमंत्री अभी अभी हाल ही में चेंज हुए तो उनका नाम क्या है? Yoshihide Suga. Yoshihide Suga इस प्रेजेंट टाइम में उनका आगे प्रधानमंत्री है, उससे पहले कौन थे? शिंजो आबे। ठीक है। प्रश्न नंबर अगला है, राजस्थान का राज्यपाल कौन है? तो कलराज मिश्र राजस्थान के राज्यपाल हैं। राजस्थान की बात करें तो इसकी राजधानी है जयपुर। मुख्यमंत्री कौन है प्रेजेंट टाइम में? अशोक गहलोत जी वहाँ के मुख्यमंत्री है जो कांग्रेस पार्टी से हैं। प्रश्न नंबर नेक्स्ट है, राहुल गांधी का संसदीय क्षेत्र कहाँ है? तो राहुल गांधी का संसदीय क्षेत्र है वायनाड, जो कि केरल में पड़ता है।
प्रश्न नंबर नेक्स्ट है, पेटीएम मनी का सीईओ कौन है? पेटीएम मनी के सीईओ की बात करते हैं तो इसमें वरुण श्रीधर उसके सीईओ हैं। संस्थापक की बात करते हैं तो विजय शेखर शर्मा पेटीएम के संस्थापक रहे। Father of nucleus, father of nucleus किसे कहा जाता है? तो अर्नेस्ट रदरफोर्ड को फादर ऑफ न्यूक्लियस कहा जाता है। नाभिकीय का, नाभिक का जनक किसे कहता है? तो नाभिक का जनक कहते हैं ई रदरफोर्ड को। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी का मुख्यालय कहाँ है? तो राष्ट्रीय रक्षा अकादमी का मुख्यालय खड़कवासला जो कि पुणे में पड़ता है, पुणे महाराष्ट्र में पड़ता है खड़कवासला। स्थापना हुआ था सात दिसंबर उन्नीस सौ चौवन को। बुद्ध की सबसे ऊंची प्रतिमा कहाँ है? तो बुद्ध की सबसे ऊंची प्रतिमा आपका चीन में है जो कि 233 फुट ऊंचाई पे है। अगला प्रश्न है, उपराष्ट्रपति का उपराष्ट्रपति का वेतन कितना होता है? तो उपराष्ट्रपति का वेतन होता है चार लाख, राष्ट्रपति अगर पूछता है तो पाँच लाख और राज्यपाल का होता है तीन दशमलव पाँच लाख। आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है प्रधानमंत्री का वेतन कितना होता है। प्रश्न नंबर अगला है, जी ट्वेंटी ट्वेंटी किसकी अध्यक्षता में हुआ? G twenty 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 Saudi अरब की अध्यक्षता में हुआ था। प्रश्न नंबर नेक्स्ट है, द्रव्यमान कैसी राशि है? तो द्रव्यमान हमारा कैसी होती है? अदिश राशि होती है। नेक्स्ट प्रश्न आपका है, चाल, आयतन, कार्य, समय, ऊर्जा, ये सब आपके क्या क्या लेते हैं? सब आपके अदिश राशि के अंतर्गत आते हैं। अगर चाल पूछा जाएगा तो ये भी अदिश राशि है, आयतन पूछा जाए तो आयतन भी आपका अदिश राशि है, कार्य भी पूछा जाए कार्य भी अदिश राशि है, समय भी आपकी अदिश राशि है, ऊर्जा भी आपकी अदिश राशि है। प्रश्न नंबर है, कार्ल लैंडस्टीन स्टीनर को नोबेल पुरस्कार कब मिला? कार्ल लैंडस्टीनर कौन थे भैया? इन्होंने रक्त समूह की रक्त की खोज की थी कार्ल लैंडस्टीनर ने और उनको 1930 में जाकर के नोबेल प्राइज मिला था। ठीक है, 1901 और 2 के आसपास इन्होंने रक्त की खोज की थी और 1930 में इनको जाकर के नोबेल प्राइज मिला था। तो जो हमारे ब्लड ग्रुप होते हैं उन्होंने कौन बताया था? ये हमारे बताने वाले थे कार्ल लैंडस्टीनर। जीएनपी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। क्या होता है? Gross national product. Mount Everest की ऊंचाई कितनी है? अभी हाल ही में पॉइंट एट सिक्स मीटर इसकी ऊंचाई बढ़ गई है। तो पहले कितना होती थी? आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर हुआ करती थी, लेकिन पॉइंट एट सिक्स मीटर अभी हाल ही में इसकी ऊंचाई फिर से नापी गई भारत और नेपाल के द्वारा, जिसमें बताई गई इसकी ऊंचाई आठ दशमलव छः सेंटीमीटर आठ सॉरी मीटर बढ़ गई है। तो इसकी एग्जैक्ट ऊंचाई हो गई आठ हज़ार चार सौ अड़तालीस दशमलव आठ छः मीटर। चिकन की कढ़ाई भारत में किस शहर में प्रसिद्ध है? तो लखनऊ में रहने वाले जो हैं, यहाँ पे लखनऊ में लोग चिकन खाते भी हैं और चिकन पहनते भी हैं। तो लखनऊ वाले आप जानते होंगे चिकन की कढ़ाई का जो शहर है कौन सा है? लखनऊ। लखनऊ की बात कर लेते हैं तो लखनऊ की राजधानी लखनऊ है भैया, उत्तर प्रदेश की सॉरी उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। मुख्यमंत्री यहाँ पे हैं बाबा योगी आदित्यनाथ जी और यहाँ की राज्यपाल जो है आनंदीबेन पटेल जी हैं।
भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति कौन है? तो भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति की बात करते हैं तो नीलम संजीवा रेड्डी जी, जो छठवें नंबर के राष्ट्रपति थे, वे सबसे युवा राष्ट्रपति थे। यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है? आप देखते होंगे अक्सर जो आपका कॉपी करते हैं यूआरएल किसी चीज़ का, किसी वीडियो का उठा करके पेस्ट करके आप उसको सर्च करते हैं तो जो वो U R L U R L होता है उसका फुल फॉर्म क्या होता है? उसका फॉर्म फुल फॉर्म होता है, आप ध्यान रखेंगे, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। क्या होता है? Uniform resources locator. Bharat में रामसरस रामसर स्थल की संख्या कितनी है? अगर भारत में रामसर स्थल की संख्या पूछता है तो आपको ध्यान रखना है कितनी है टोटल, बयालीस। बिहार के राज्यपाल कौन है? बिहार के राज्यपाल फागू चौहान हैं, जो आपकी हालांकि हाल ही में अभी मऊ साइड से कहीं पे आप वहाँ से चुने गए हैं और इनको बिहार का राज्यपाल बनाया गया है। बिहार की बात कर लेते हैं तो बिहार की राजधानी पटना है। निर्माण हुआ था 22 मार्च 1912 में। मुख्यमंत्री कौन है? नीतीश कुमार यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। देशबंधु किसे कहा जाता है? तो देशबंधु किसको बोला जाता है? चित्तरंजन दास को देशबंधु के नाम से जाना जाता है। शारदा एक्ट किससे संबंधित है? तो शारदा एक्ट की बात करते हैं तो बाल विवाह निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस पास हुआ, 1930 को यह लागू कर दिया गया था। एमडी की बात करते हैं तो एमडी सीईओ संजीव रेड्डी, बड़ोदरा गुजरात और तेलंगाना भारत का अंतर्राष्ट्रीय बैंक। कुन्नूर कुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ है? तो कुन्नूर कुलम जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र है वो तमिलनाडु में है। भारत का सबसे बड़ा परमाणु ऊर्जा केंद्र यही है जो कि तमिलनाडु में है। राष्ट्र राजधानी इसकी है चेन्नई। मुख्यमंत्री कौन है? ई के पलानी स्वामी। राज्यपाल हैं बनवारी लाल पुरोहित। पदार्थ की मात्रा को मापने की इकाई क्या है? तो पदार्थ की मात्रा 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 को हम किसमें मापते हैं? वो मोल में मापते हैं। भारत का निर्वाचन आयोग किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो हमारा जो अनुच्छेद 324 से लेकर के तीन सौ उनतीस है, 324 से लेकर के तीन सौ उनतीस अनुच्छेद है, वो हमारा भारत निर्वाचन आयोग से संबंधित है। गठन की बात करते हैं तो 25 जनवरी 1950 को इसकी गठन हुई थी, 25 जनवरी 1950। मुख्य निर्वाचन आयोग कौन है? सुनील अरोड़ा, जो कि तेईसवें नंबर के हैं। आपको ध्यान रखना है, मुख्य निर्वाचन आयोग सुनील अरोड़ा तेईसवें नंबर के हैं। भारत वित्त आयोग किस अनुच्छेद से संबंधित है? भारत का जो वित्त आयोग है वो 280 नंबर के अनुच्छेद से संबंधित है। स्थापना की बात करते हैं तो 22 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली है। अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह है। तो आपको ये भी ध्यान ध्यान रखना है, भारत के वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो एन के सिंह। प्रश्न नंबर अगला है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब ला, लाया गया था? तो पर्यावरण जो संरक्षण अधिनियम था 23 मई उन्नीस सौ छियासी को लाया गया था। 23 मई उन्नीस सौ छियासी, आप ध्यान रखेंगे इसका डेट।
इस समय इसका जो थीम है वो वेरी इंपॉर्टेंट है, तो उसका थीम है बायोडाइवर्सिटी। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विश्व पर्यावरण का जो थीम है एग्जाम में अक्सर जो आपके जितने भी एग्जाम होते हैं उसमें पूछा जाता है थीम हो, तो ये बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है इस बार का। बायोडाइवर्सिटी इस बार का पर्यावरण संरक्षण का थीम है। ये मनाया गया जाता है तो पाँच जून को मनाया जाता है, ये भी ध्यान में रखेंगे। रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं? तो रेशम कीट कीट पालन को हम कहते हैं सेरीकल्चर से आपकी मत्स्य पालन को पिसिकल्चर कहते हैं, मधुमक्खी पालन एपीकल्चर। इसी प्रकार से आपको जो रेशम कीट पालन कहलाता है वो क्या कहलाता है? सेरीकल्चर कहते हैं, कहलाता है। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है या किसने कहा था? स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, इसने ये बोले थे लोकमान्य तिलक जी। ये सब जो प्रश्न यहाँ पे आपके सामने हैं वो सब कहीं ना कहीं आपके NTPC एग्जाम में पूछे गए हैं। तो आप देख रहे होंगे जो क्राइटेरिया है किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, कहीं ना कहीं आप देख रहे होंगे एक अनुच्छेद से कहीं उठा लिया जा रहा है, कहीं ना कहीं एक आपका करंट अफेयर से रिलेटेड है, करंट अफेयर्स और साथ ही साथ आप देख रहे होंगे अलग अलग टाइप के हर प्रश्न यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करिएगा, चैनल पे अगर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।